हर खबर पर होगी आपकी पकड़। डाउनलोड कीजिए ABPLIVE ऐप।
चुनाव से पहले आरोप प्रत्यारोप तो लगते ही रहते हैं, लेकिन परेशानी तब होती है जब पार्टी सरकार में हो, और यही परेशानी JDU के साथ हो रही है। तमाम आरोप लग रहे हैं, जिनमें से एक है कि Manju Verma को टिकट क्यों दिया गया, जो कि मुजफ्फरपुर बालिका गृह कांड जो हुआ था उसमें उन, उन्होंने इस्तीफा दिया था, इस्तीफा लिया गया था उनसे, एक आरोपी रही है वो, फिर भी इस बार चुनाव में उनको टिकट मिल गया। सर, इस तरह के आरोपी छवि जो है, अपराधी छवि की महिला को टिकट देना कैंडिडेट को, क्या आपको नहीं लग रहा परेशानियां बढ़ाएगा, और क्यों आखिर ऐसे छवि के इंसान को टिकट दिया जा रहा है?
मुझे ऐसा लगता है कि Manju Verma जी को लेकर के उस समय उनका इस्तीफा इसलिए मांगा गया था कि अगर आपके खिलाफ आरोप हो तो निसंदेह सार्वजनिक जीवन में जब तक पूरी जांच और कोर्ट का फैसला नहीं आ जाए तब तक आपको अपनी जिम्मेवारियों से मुक्त रहना चाहिए। और उन्होंने उस भावना का सम्मान किया, अपने पद से इस्तीफा किया। लेकिन जो कोर्ट्स के अलग-अलग कोर्ट्स के जो फैसले आए, उन फैसलों से एक बात बिल्कुल साफ हो गया कि Manju Verma जी की भूमिका सीधे तौर पर कहीं नहीं थी। और जो लोग ये सवाल खड़े कर रहे हैं वो आज अरुण यादव की पत्नी को टिकट दिए जाने के सवाल पर या राजबल्लभ यादव की पत्नी को टिकट दिए जाने के सवाल पर मौन क्यों है? ये दोहरे मानदंड राजनीति में जनता समझती है। जहां तक Manju Verma का सवाल है, एक पिछड़े वर्ग से वो यहां तक आई, उन्होंने काफी मेहनत से अपनी जगह बनाई है और उनके खिलाफ कोई आरोप साबित नहीं हुआ, तो वैसी स्थिति में उन्हें सार्वजनिक जीवन में अवसर दिया जाना कहीं से भी गलत नहीं है।
लेकिन सर, Manju Verma की बात पे दूसरी पार्टियों का जिक्र करना, दूसरे कैंडिडेट्स का जिक्र करना, कहीं ना कहीं ये तो एक डिफेंसिव तरीका है बचाने का खुद को। लेकिन सवाल तो ये भी है ना सर, भले ही सीधे तौर पे ना रही हो, लेकिन वो आरोपी हैं और बहुत ही जघन्य मामलों में से एक था जो हुआ था। तो ऐसे में अगर मामला भी साफ नहीं हुआ है तो फिर भी टिकट देना परेशानी वाली चीज तो है ना सर।
देखिए, इस पूरे प्रकरण के उद्भेदन में राज्य सरकार की भूमिका बेहद साफ सुथरी रही है। हम लोगों ने कोर्ट मॉनिटर्ड इंक्वायरी की बात कही, सीबीआई जांच की सिफारिश की, जो रिपोर्ट सामने है और जो उसका कोर्ट का फैसला है उसमें Manju Verma के खिलाफ कोई साक्ष्य नहीं है। और इसीलिए Manju Verma या किसी भी व्यक्ति जिसके खिलाफ आरोप लगे, लेकिन अगर वो भारतीय दंड संहिता के जो नए प्रावधान है, अगर आप दागी हैं, आपके खिलाफ अगर कोई आ, सजा अगर सजा का ऐलान हुआ है, तब आपको चुनाव लड़ने से अयोग्य करार दिया जाएगा। लेकिन ये कहीं से भी उन पर लागू नहीं होता है। लेकिन जिन दो लो, लोगों को उपकृत करने के लिए राजद ने बैकडोर का सहारा लिया, उनकी पत्नियों को टिकट देने का रास्ता अख्तियार किया, उसमें राजबल्लभ यादव सजा याफ्ता है बाजाबता।
इसलिए इस फर्क को समझना पड़ेगा।
सर, इस बीच में एक और बात है कि तेजस्वी ने पूछा है कि क्या नीतीश कुमार और JDU उनसे माफी मांगे, क्योंकि शक्ति मलिक हत्याकांड जो था, जिस तरह से तमाम चीजों को जोड़ते हुए उनके ऊपर लगातार हमला बोला गया कि उन्होंने पैसे के लिए हत्या करवाई गई है, जबकि जब अभी जब जांच पड़ताल हुई ये मामला दूसरा निकला है। उन्होंने पहले ही बोला कि हमारे लिए सीबीआई की जांच कर लो अगर आपको लग रहा है कि मैं आरोपी हूं तो, अपराधी हूं तो। तो ऐसे में क्या पार्टी का स्टैंड क्या है सर उनके इस सवाल पे?
उस सवाल पर मैंने आपको खुद एक इंटरव्यू दिया था और अगर आप आर्काइव में जाकर के उस इंटरव्यू को देखेंगी तो मैंने कहा था ये परसेप्शन का मामला है और टिकटों के खरीद फरोख्त का आरोप उनके परिवार, उनके पिता और उनकी पार्टी पर लगता रहा है। इस ये आरोप एक बार फिर से प्रमाणित हुआ है। दलितों को लेकर के जो दोहरे मानदंड है तेजस्वी यादव को के, वो राघोपुर के बाद एक बार फिर इस प्रकरण में उजागर हुआ है। जब ये सवाल आपने पूछा था तो मैंने कहा था ये अनुसंधान का विषय है, ये पुलिस को तय करना है। और आज भी हम कायम हैं कि इस पूरे प्रकरण में जो दो मुद्दे हैं, सार्वजनिक जीवन में शुचिता और पारदर्शिता की जो भूमिका है, जो चुनाव सुधारों को लेकर के लोकतंत्र के शुद्धिकरण का महायज्ञ है, इसमें अगर आप टिकटें खरीद फरोख्त करने का आरोप आप पर लगता है तो ये चिंता पैदा करने वाला वाली परिस्थिति है। और ये चूंकि आरोप इसलिए भी काफी हद तक सही दिखता है कि इसके पहले भी ऐसे आरोप आपके परिवार के खिलाफ लगते रहे हैं।
सर, एक चीज है, जैसे जिस तरह से भाजपा, JDU और लोजपा में ट्रायंगल बन रहा है, त्रिकोणीय जो रिश्ता है वो बन रहा है कि भाजपा के साथ है, JDU के साथ नहीं है। ऐसे में चिराग पासवान ने हमला बोला कि JDU को वोट देना bihar को बर्बाद करना, रामेश्वर चौरसिया उन्होंने भी हमला बोला। तो इस पे पार्टी क्या बोलना चाहेगी, जिस तरह से लगातार एक पार्टी को आपके ही सहयोगी को वो समर्थन दे रहे हैं और आपके लिए इस तरह की बातें वो बोलते रहे हैं, तो उस पर सर अभी आप क्या बोलेंगे?
सबसे पहले तो ये पूरा दृष्टिकोण अनैतिक है। आप एक गठबंधन के चुने हुए नेता के खिलाफ बोल रहे हैं और दूसरी तरफ किसी भी जुगत भिड़ा करके दूसरे घटक के साथ आप रिश्तों को बनाए रखने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जब दूसरा घटक आपको झटक रहा है तो फिर ये एक तरफा प्यार का एक बहुत ही खूबसूरत फसाना दिखता है। आप कहें कि मुझे बहुत आप पसंद है और दूसरी तरफ से ये कहा जाए कि कोई सवाल नहीं उठता है, आपसे दूर दूर तक का हमारा रिश्ता नहीं है और आपसे जो रिश्ता रखेगा उसके खिलाफ कठोरतम कार्रवाई हम करेंगे। ये ऑन रिकॉर्ड देवेंद्र फडणवीस ने भी कहा, भूपेंद्र यादव ने भी कहा। और ये चुनाव केवल हमारे लिए जितना जरूरी नहीं है उतना भारतीय जनता पार्टी के लिए भी जरूरी है। जन आकांक्षाओं के अनुरूप नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में एक लोकप्रिय सरकार बने, ये ग्यारह साढ़े ग्यारह करोड़ बिहारियों की इच्छा है और विकास के मार्ग पर bihar को आगे ले जाने के लिए आवश्यक भी है।
तो देखिए, हर मुद्दे पर जनता दल यूनाइटेड की तरफ से Rajiv Ranjan जी ने दो टूक जवाब दिए हैं। चाहे मसला Manju Verma का हो, आरोप तो साबित हुए नहीं है तो फिर उनको दागी कैसे कहा जाएगा, या फिर मसला हो तेजस्वी का ये बोलने का कि भैया हमारे ऊपर आपने इस तरह से हमला किया और आपने हमें झूठा फंसाया, तो बात तो ये भी है कि जदयू लगातार बोलती रही है कि जांच का विषय है, लेकिन पहले क्योंकि इतिहास रहा है इस वजह से हम इस मामले की जांच चाहते हैं। तो ऐसे में साफ साफ बातें करते हुए जनता दल यूनाइटेड दिख रही है और विजन जो है वो क्लियर अपना रखने की कोशिश कर रही है। कैमरा पर्सन अरविंद कुमार के साथ निवेदिता शांडिल्य, ABP news, Patna.
ABP News आपको रखे आगे।